हेलो बच्चों, लेट्स सी द क्वेश्चन. इस क्वेश्चन में हमें एक ए एक्सप्रेशन दिया है, ए की वैल्यू बतानी है। तो देखो हम इसको अगर एक जनरलाइज फॉर्म में लिखे मल्टीप्लाई हो रही है तो मल्टीप्लाई को हम पा, पाई से रिप्रेजेंट करते हैं। वन से लेके फिफ्टी नाइन तक जा रहा है, आर की वैल्यू वन से लेके फिफ्टी नाइन, ठीक है, one minus cos sixty degree plus R degree divided by cos R degree. पहले आर की जगह वन पुट किया, फिर कहाँ तक पुट करेंगे, कहाँ तक पुट करेंगे, फिफ्टी नाइन तक। अब cos sixty degree plus R को मैं लिख सकता हूँ, काम करते हैं, इसको मैं लिख लेता हूँ पाई आर की वैल्यू वन से लेके फिफ्टी नाइन कोस आर डिग्री, और ये आ गया cos R degree minus cos sixty degree plus R degree, ठीक है जी। अब इसमें cos C minus cos D का फॉर्मूला कितना आएगा sir, two sine C plus D by two, तो दोनों को जोड़ा तो ये आएगा थर्टी प्लस आर और D minus C by two, तो sine thirty degree, one by two से टू कैंसिल आउट, तो ये आएगा आर की वैल्यू वन से लेके fifty nine sine thirty degree plus R degree divided by cos R degree. अब आर की वैल्यू वन पुट करी तो साइन इकतीस डिग्री, आर की वैल्यू टू पुट करी साइन बत्तीस डिग्री, और आर की वैल्यू फिफ्टी नाइन पुट करी साइन एट्टी नाइन डिग्री। और यहाँ पर डिनोमिनेटर में क्या आएगा, cos one degree, cos two degree, cos three degree, और कहाँ तक आएगा कोस फिफ्टी नाइन। ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, सारी टर्म्स कैंसिल आउट हो जाएंगी, तो आंसर क्या आएगा वन, क्योंकि साइन नाइन्टी माइनस थीटा कितना होता है, cos theta. So answer for this question is one. I hope you understood the solution.